Hello, good morning dear student, welcome to success career. आज हम जा रहे हैं इस वीडियो में टॉप 40 जनरल साइंस को क्वेश्चन को करने जो अक्सर एग्जाम में पूछे गए हैं, उन्हीं क्वेश्चन को शामिल किया गया है, जैसा कि आपने थंबनेल पे और स्क्रीन पे देख रहे हैं। जैसे क्वेश्चन दिया है, घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? तो आंसर क्या होगा? King cobra. दूसरा है, भारत में पाई जाने वाली सबसे बड़ी मछली कौन सी है? तो हमारा आंसर व्हेल मछली। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए कि अधिक से अधिक लोग मुझसे जुड़ पाएँ, यही मेरे लिए मोटिवेशन होता है। तो आइए पहला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है हमारा, तरंग चलती है तो वो अपने साथ ले जाती है। जब तरंग चलती है तो वो अपने साथ क्या ले जाती है? ऊर्जा ले जाती है। करेक्ट आंसर है। दूसरा है, सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? तो सूर्य ग्रहण के समय हमें किरीट भाग दिखाई देता है सूर्य का। नेक्स्ट क्वेश्चन तीसरा है, कपड़ों में जंग के धब्बे हटाने के लिए क्या किया जाता है? तो उस पर ऑक्ज़ैलिक अम्ल लगाया जाता है। चौथा है, गन्ने में लाल सड़न रोग किसके कारण उत्पन्न होता है? तो हमारा आंसर होता है कवकों द्वारा गन्ने में लाल सड़न रोग होती है। पांचवा है, टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? तो टेलीविजन का आविष्कार जे. एल. बेयर्ड ने किया था। ये सारे क्वेश्चन अक्सर किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। छठा है, किस प्रकार के ऊतक शरीर के सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? तो हमारा आंसर है एपिथेलियम ऊतक जो है ये शरीर की सुरक्षा कवच का कार्य करता है। सातवां है, मनुष्य के सर्वप्रथम किस जंतु को अपना पालतू बनाया था? तो मनुष्य जो सर्वप्रथम जंतु को पालतू बनाया था वो क्या था? कुत्ता था। आठवां क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक के सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया था? ये भी अक्सर में पूछे जाने वाले प्रश्न है। तो ये हमारा आंसर है डेवी। डेवी वैज्ञानिक जो था वो सर्वप्रथम दो टुकड़ों को आपस में घिसकर रगड़कर पिघला दिया था। 9 नंबर का क्वेश्चन है, हीरा चमकदार क्यों दिखाई देता है? तो आप सबको ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में पूछा गया है क्वेश्चन है ये। तो सामूहिक आंतरिक परावर्तन के कारण याद रखिए हीरा चमकदार दिखाई देता है। दसवां है, गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? तो गोबर गैस में मुख्य रूप से मीथेन पाया जाता है। ये भी अक्सर एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है, सारे प्रश्न पूछे गए हैं एग्जाम में, किसी न किसी एग्जाम में। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा आहार मानव शरीर में नए ऊतकों की वृद्धि के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है? तो हमारा करेक्ट आंसर पनीर होता है। अक्सर जिम करने वालों को पनीर खाने के लिए बताते हैं जिम ट्रेनर, इसीलिए ये क्या करता है, मानव शरीर में नए ऊतकों की वृद्धि करता है। 12 नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक उड़ने वाली छिपकली है? उड़ने वाली छिपकली मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ड्रेको। सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी न किसी एग्जाम में आए हुए प्रश्न है।
देखिए 13 नंबर का है, अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो अंगूर में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है, याद रखिए। 14 नंबर का है कि कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन ओंकोलॉजी कहलाता है, ओंकोलॉजी याद रखिए। 15 नंबर का क्वेश्चन है, घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? तो घोंसला बनाने वाला सांप मात्र एक किंग कोबरा है जो घोंसला बनाता है। 16 नंबर का क्वेश्चन है, भारत में पाई जाने वाली सबसे बड़ी मछली कौन सी है? तो भारत में सबसे बड़ी मछली जो पाई जाती है वो है व्हेल मछली। 17 नंबर, दालें किसका एक अच्छा स्रोत है? तो सभी को पता होना चाहिए दाल किसका अच्छा स्रोत है, प्रोटीन का। दाल में सबसे ज़्यादा प्रोटीन मिलता है सोयाबीन में और उसके बाद पनीर में। नेक्स्ट है, देसी घी में से सुगंध क्यों आता है? डाई एसिटिल अम्ल के कारण, डाई एसिटिल के कारण, ठीक है। तो देसी घी हमारे सुगंध काफ़ी देता है, लेकिन हम लोग कभी केयर नहीं किए रहते हैं। किसके कारण दिखाई देता है? डाई एसिटिल के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है 19 नंबर, इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण अधिक होता है? सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लाल रंग का। 20 नंबर का क्वेश्चन है, सूर्य की किरणों में कितने रंग होते हैं? तो सूर्य की किरणों में 7 रंग होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, टाइपराइटर यानी कि टंकण मशीन, टाइपराइटर को हिंदी में टंकण मशीन के आविष्कार कौन है? तो टाइपराइटर के आविष्कार शोल्स हैं, शोल्स नामक वैज्ञानिक। 22 नंबर का क्वेश्चन, सिरका को लैटिन भाषा में क्या कहा जाता है? तो सिरका को लैटिन भाषा में एसिटम कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 23 नंबर कि दूध की शुद्धता का मापन किस यंत्र से किया जाता है? तो आप सबको पता है दूध की शुद्धता का मापन लैक्टोमीटर से किया जाता है। 24 नंबर का क्वेश्चन, पृथ्वी पे सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला धातु तत्व कौन सा है? तो पृथ्वी पे सबसे अधिक धातु कौन सा पाया जाता है? वो है एल्यूमिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन 25 नंबर है, दिया है मोती मुख्य रूप से किस पदार्थ का बना होता है? तो आप सबको पता होना चाहिए कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है मोती। 26 नंबर का क्वेश्चन है, मनुष्य शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो मनुष्य के शरीर में सबसे अधिक क्या पाया जाता है तत्व में? ऑक्सीजन पाया जाता है, ऑक्सीजन तत्व। नेक्स्ट है, आम का वानस्पतिक नाम क्या है? वानस्पतिक नाम बताइए। तो मैंगीफेरा इंडिका है आम का वैज्ञानिक नाम। नेक्स्ट है 28 नंबर, काफ़ी पाउडर के साथ मिलाए जाने वाला चिकोरी चूर्ण प्राप्त होता है, जड़ों से प्राप्त होता है चिकोरी चूर्ण, काफ़ी में जो पाउडर के रूप में मिलाया जाता है। 29 नंबर का क्वेश्चन है, विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? तो विटामिन सी का अच्छा स्रोत आंवला है। और विटामिन सी किस में पाया जाता है? खट्टे खट्टे पदार्थों में, जैसे नींबू हुआ, आंवला हुआ और संतरा हुआ, ये सारी चीज़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, जो सबसे अधिक तीव्रता की ध्वनि कौन सी उत्पन्न करता है? तो बाघ जो है अधिक तीव्रता की ध्वनि उत्पन्न करता है, इसलिए उसकी आवाज़ सुन के लोग क्या हो जाते हैं, डर जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? तो मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका हमारा तंत्रिका तंत्र कोशिका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दांत मुख्य रूप से किस पदार्थ के बने होते हैं? तो दांत मुख्य रूप से किसका बना होता है? डेंटाइन का। 33 नंबर का क्वेश्चन, किस जंतु की आकृति और पैर की चप्पल के समान होती है? तो पैरामीशियम का जंतु की आकृति जो होता है चप्पल के समान होती है। 34 नंबर का क्वेश्चन, निम्न में से किस पदार्थ में प्रोटीन नहीं पाया जाता है? तो प्रोटीन किस में नहीं पाया जाता है? चावल में नहीं पाया जाता। क्या पाया जाता है चावल में? तो कार्बोहाइड्रेट चावल में पाया जाता है, याद रखिएगा। 35 नंबर का क्वेश्चन, मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? तो 1350 ग्राम का होता है ना, याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 36 नंबर, रक्त में पाए जाने वाली धातु है, धातु कौन सी होती है? आयरन, यानी कि लोहा सबसे अधिक मात्रा पाया जाता है रक्त में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशियों में किस अम्ल के कारण होने में थकावट होती है? बताइए। तो मांसपेशियों में लैक्टिक अम्ल इकट्ठा हो जाता है ना, तो थकावट होने लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किण्वन का उदाहरण है दूध का खट्टा हो जाना, खाने की ब्रेड बनाना, गीले आटे का खट्टा हो जाना किण्वन के उदाहरण हैं। 39 नंबर का क्वेश्चन बताइए, केचुए की कितनी आंखें होती हैं? तो केचुए की एक भी आंखें नहीं होती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर 40 नंबर का, गाजर किस विटामिन का समृद्ध स्रोत है? तो गाजर विटामिन ए का समृद्ध स्रोत है, सबसे अच्छा पाया जाता है विटामिन ए गाजर में। तो ये 40 जो क्वेश्चन हुए ये सारे के सारे सभी के सभी इंपॉर्टेंट हैं और किसी न किसी एग्जाम में आए हुए प्रश्न हैं। तो वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पे हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए नए हैं तो। ओके, आज के लिए वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कल के वीडियो में इससे भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन के साथ जो किसी न किसी एग्जाम में आए हुए होंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।